हैं hilarण परूंष पाइथन के स्क्वोर्ट में मैं तो लोग असान से यहां प्रिसख सकते हैं दोस्तों यह लेक्टर्स प्रेक्वेस्ट करता हूं कि भूण हमивалने पूरोत देखें जिस चलिए Python का पहला topic सुरू करने से पहले पहला chapter सुरू करने से पहले मैं कुछ lectures की features बताना चाहूंगा दोस्तों ये पूरे lectures को मैं different chapters में बाटूँगा और परतेक chapters में अलग-अलग lecture होंगे depending on the number of topics मतलब एक चैप्टर में जितने भी topics होंगे उस chapter के अलग-अलग lectures में बनाऊंगा जैसे मालने पहला chapter रहे इंट्रोड़क्शन तो पाइथन तो पहला chapter में जितने topics होंगे हमारे पास उतने number of lectures होंगे तो number of lectures ज्यादा हो शकते हैं लेकिन परतेक lectures का duration होगा वह बिल्कुल कम ह तो आपका एक advantage यह है कि एक टॉपिक एक लेक्टर में मिल जागा जिसे आपको पाइथन के परतेक टॉपिक को deep में knowledge गेन करने में आसानी होगी और इसके साथ different topics को differentiate करने में भी आपको आसानी होगी दोस्तों यह lecture सुरू करने से पहले मैं कुछ और बाते detail में बताना चाह तो इसलिए अगर as a beginner आप इसे यूज करना चाहते हैं तो आप बेधड़क इसे पढ़िए क्योंकि beginners के लिए python बहुत ही easy programming language है तो as a beginner आप इसे यहां से शुरू से अंतक पढ़के बिल्कुल आसान भासा में समझ सकते हैं दोस्तों अगर आप college students है और cc++ पहले से पढ़ चुके हैं तब तो python आपके लिए चुटक्यों का खेल हो जाएगा यहां पर पढ़ना क्योंकि python जो है मैं बार-बार कह रहा हूं बहुत ही असान सब्जेक्ट है तो python एक ऐसा programming language है जो school के बच्चे को समझाय जाए तो वह आसानी से समझ सकता है तो इसलिए class 12 और class 11 के बच introduction to python किसी भी programming language है किसी भी subject में पहला chapter introduction से होता है तो पढ़ने में अलग मजा आता है तो चलिए सबसे पहला introduction to python पहला chapter cover करेंगे और इसमें पहला topic बहुत ही interesting topic मेंने लिया है why the name python मतलब python का नाम आखिर python क्यों पढ़ा क्या कोई अजगर या इस टाइब का साप के नाम पर python python पढ़ा है कि नहीं बिल्कुल नहीं कि तो चलिए सुरू करते हैं और देखते हैं कि इस python का नाम python अखिर पढ़ा क्यों कि दोस्तों python programming language के जो राइटर थे वो गुड़ोवें रोश्यम थे और उन्होंने इस पूरे complete python programming language को 1991 में पूरी तरह से complete कर दिया और इसे publish कर दिया तो python programming language लिखने के दोरान ही इनके दिमाग में हमेशा यही बात चलता था कि इस programming language का आखिर नाम क्या मैं दूँगा तो दोस्तों मैं इसे इस बारे में एक और बात बता दूँ कि उस समय जब गुड़ोवें रोश्यम python programming language लिख रहते तो bbc पे एक बहुत ही चर्चित play आ उस ब्यक्ति के तो यह बहुत बड़े fan थे तो जब यह python programming language लिख रहे थे तो उसी समय उस सहर में monty python flying circus की एक club आई थी और वहां पे यह लोग उस program को play कर रहे थे तो लिखने का दोरा नहीं जब यह उस play को देखने गया जैसा कि मैंने बताया कि बहुत बड़े उसके fan थे तो वो जब इसे देखने गए तो अचानक उनके दिमाग में श्ट्राइक किया कि क्यों न इस programming language को python रख दे क्योंकि python एक बहुत ही अच्छा नाम है और यह इंट्रेस्टिंग नाम भी है और सुनने में भी अच्छा लगता है python तो इसलिए उन्होंने यह नाम python रगा python नाम के एक main role lead करने वाले ब्यक्ति के नाम पर पढ़ा तो आई होब कि यह python नाम क्यों पढ़ा यह आपको बिल्कुल समझ जाया होगा इसके अलबाब बहुत सारे topics introduction to python में तो अलग-अलग topics जैसा कि मैंने बताया अलग-अलग lectures में cover होंगे तो पहला lecture बिल्कुल बढ़ा तो चलिए यह lectures बिल्कुल यहीं खतम करते हैं तो आई होब कि यह lecture बिल्कुल आपको इसमें समय ने कोई बात है ने आपको मजा आया होगा यह lecture देखे कि आखिर python का नाम python क्यों पढ़ा तो इसके साथ मैं यह बात बता दूँ कि अगर यह programming language आप इस lecture से देख रहे हैं तो इस programming language होने के साथ साथ तभी आपको समझ जाएगी क्योंकि कोई भी programming language इसी तब बनती है जाब उससा सुरू से अन तक आप बिल्कुल किलियर में और क्लियर कॉंसप्ट के साथ पढ़ते हैं तो कोई भी सिरी जब जब python की देखे तो या तो यह चैनल पर देखे या किसी औ अन तक वही वीडियो देखे तो अगर आप python यहां से सुरू किये हैं तो इन lectures को मैं चाहूंगा कि आप सुरू से अन तक देखे और एक एक वीडियो को बिल्कुल बिना skip किये हुए देखे तब जाका python आपको समझ आएगी और इसके साथ मैं आपसे request करना चाहूंगा कि अ तो भी query हो अधियो नंबर पर आप कभी भी संपर करके पूछ सकते हैं इमेल आएडी सब कुछ आपको दिया गया है तो आई होब कि यह पूरा लैक्टर साब के लिए बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो चलिए अब आगे के lectures देखते हैं लाइन बालाइन थैंक्य कर दो